आज का मेकअप शुरू करते हैं मॉइस्चराइज़र के साथ एंड मोस्टली मैं हमेशा मॉइस्चराइज़र के साथ ही शुरू करती हूँ बट इसके बाद प्राइमर लगाती हूँ और आज लगा रही हूँ सेटिंग पाउडर क्योंकि एक हैक ट्राई करने वाली हूँ मैं। आपको बताऊँगी कि आप भी इस तरीके से मेकअप कर सकते हैं। इसके बाद सेटिंग स्प्रे को स्प्रे करने वाले हैं हम हमारे पूरे चेहरे के ऊपर एंड इसको थोड़ा सा ड्राई हो जाने देंगे और जब ये ड्राई हो जाएगा ना तो इसके बाद प्राइमर अप्लाई करेंगे और ये जो प्राइमर मैं यूज़ कर रही हूँ वो एसेंस का है एंड ये प्राइमर अच्छा नहीं है गाइस, बिल्कुल अच्छा नहीं है but still I am using it क्योंकि मुझे इसको ख़त्म करना है। तो इसको ना अप्लाई कर दिया एंड अच्छे से ब्लेंड कर दिया। इसके बाद फाउंडेशन लगाना है, मतलब कि समझ रहे हो ना, पाउडर लगा लिया, सेटिंग स्प्रे लगा लिया, प्राइमर लगा लिया और उन सब के बाद फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ मैं। तो काफ़ी वियर्ड है बट अच्छे से मेकअप हो गया था। इसके बाद अप्लाई करने वाली हूँ फाउंडेशन। तो फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ मैं ब्यूटी स्पॉन्ज की मदद से और आज जो मैंने स्पॉन्ज यूज़ किया है वो वेट नहीं है, मैं ड्राई स्पॉन्ज यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं देखना चाहती हूँ ये प्रोडक्ट को पिक करता है या नहीं। बट हाँ, इसने थोड़ा बहुत प्रोडक्ट को अपने अंदर एब्जॉर्ब किया था बट ब्लेंडिंग तो अच्छे से हो गई थी एंड काफ़ी ईजीली ही ब्लेंड हो गया था, डिफ़िकल्ट नहीं हुआ। और मोस्टली मैं जो डैम ब्यूटी ब्लेंडर होता है उसका ही यूज़ करती हूँ और ये मैं पहली बारी जो है ना ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर रही थी तो इतना बुरा नहीं था बट हाँ उससे कवरेज और फिनिश काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है तो आप वेट यूज़ करना अच्छा रहेगा। एंड अब मैं लगा रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर एंड ये जो कंसीलर है ना, एक कवरेज इसकी काफ़ी अच्छी है एंड मुझे इस तरीके से मेकअप करना बहुत पसंद है, इसीलिए मैं और आज मैंने पूरा मेकअप ही ना एकदम ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर से कर दिया। इतना आलस आ रहा था ना कि क्या ही बताऊँ, तो ना उठ के उसको वेट करना मुझे ना काफ़ी डिफ़िकल्ट लग रहा था तो मैंने ड्राई यूज़ कर लिया एंड इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी मैं। पूरे चेहरे पे बहुत ही अच्छे से ब्लेंडिंग करनी है। अब आपको सिखाती हूँ तीन ब्लश की तरीके कैसे अप्लाई कर सकते हो। इस वाले फर्स्ट तरीके में आपको आपके एप्पल ऑफ योर चीक से शुरू करना है एंड then आपको जो आपका पूरा फेस है उस पर कवर करना है। मतलब इससे ना आपको काफ़ी ज़्यादा राउंड शेप का जो आपका चेहरा है वो दिखेगा एंड इससे आपको लिफ्टेड लुक तो नहीं मिलेगा बट हाँ अगर आपका फेस काफ़ी पतला है तो इससे आपको राउंड फेस मिल जाएगा। नंबर टू है लिफ्टेड लुक के लिए, तो इसमें ना आपको सिर्फ आपकी जो बोन है ना, चीक बोन है उस पर ही अप्लाई करना है एंड इसको ब्लेंड करना है आपको। तो आप देख सकते हो इससे आपको थोड़ा सा लिफ्टेड लुक मिल जाएगा एंड मुझे ये वाला ब्लश तरीका ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरा पूरे चेहरे पे ब्लश दिखे। और नंबर तीसरा जो तरीका है इसमें आपको अपनी नोज़ पे भी ब्लश लगा लेना है। बेसिकली सन किस्ड वाला जो इफ़ेक्ट है इससे वो आ जाता है जो कि अगर आप डे टाइम में कहीं बाहर जा रहे हो। एंड ये लुक ना बिना मेकअप के ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब अगर आपने फाउंडेशन वगैरह अप्लाई नहीं किया है ना तब आप इस तरीके से ब्लश लगाओगे तो ज़्यादा सुंदर लगता है, मेकअप के ऊपर नहीं ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यही थे तीन तरीके एंड इसके बाद मैंने काफ़ी हैक वगैरह ट्राई करके मेकअप लुक किया था। And subscribe for more, bye.